बच्चों, मैं आप लोगों से जो डिस्कस कर रहा हूँ this is question number 88 of the book T S Grewal chapter is fundamentals of partnership question related है guarantee of profit to a partner से, और इसमें दो तरह की गारंटीज़ हैं। एक गारंटी वो है जो पार्टनर ने फर्म को दी है और एक गारंटी वो है जो फर्म ने पार्टनर को दी है। तो पहले उस गारंटी के बारे में बात कर लेते हैं जो पार्टनर ने फर्म को दी है। तो यहाँ पर पार्टनर बी ने कहा कि उसका जो ग्रॉस रेवेन्यू है, जो वो फीस अर्न करेगा ग्रॉस फीस, वो पच्चीस हज़ार से कम नहीं होगी जो पिछले पाँच साल का एवरेज है। ठीक है? और वो इस क्वेश्चन में एक्चुअल में ग्रॉस फीस अर्न कर पाया सोलह हज़ार रुपये। तो नौ हज़ार रुपये इसलिए हमने उसी कैपिटल अकाउंट से लेकर फर्म को दे दिए हैं। बाकी फर्म का एक्चुअल प्रॉफिट इस क्वेश्चन में सेवेंटी फाइव थाउजेंड आया था। दूसरी गारंटी वो है जो फर्म ने सी को दी थी कि उसका प्रॉफिट पंद्रह हज़ार से कम नहीं होगा। पार्टनर्स का ओल्ड रेशियो वैसे थ्री टू वन था, इस बात को ध्यान रखिएगा बच्चों। तो फर्म का और उसमें कोई भी अप्रोप्रिएशन नहीं करना था फर्म को। तो फर्म का जो नेट प्रॉफिट था वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड था, उसमें नौ हज़ार बीस से लिए जो वो जोड़ दीजिए, एटी फोर थाउजेंड हो गया। एटी फोर थाउजेंड को थ्री टू वन में ए बी सी तीनों में बांट दिया। तो ए के हिस्से में आया फोर्टी टू थाउजेंड, बी के हिस्से में आया ट्वेंटी एट थाउजेंड, सी के हिस्से में आया फोर्टीन थाउजेंड। मगर बी को तो जो है, सी को तो जो है सॉरी पंद्रह हज़ार की गारंटी दी गई थी, वो तो फोर्टीन थाउजेंड आया, तो कितना कम पड़ गया, हज़ार। उस हज़ार का थ्री फिफ्थ जो ए और बी का आपस का रेशियो है यानी छः सौ ए देगा, टू फिफ्थ जो ए और बी का आपस का रेशियो है उसके हिसाब से यानी चार सौ बी देगा। तो कुल मिला के छः सौ और चार सौ बी से ए से और बी से निकाल के सी को दे दिए जाएंगे और इस तरह से सी का शेयर हो जाएगा पंद्रह हज़ार। ए का शेयर रह जाएगा फोर्टी वन फोर हंड्रेड, बी का शेयर रह जाएगा ट्वेंटी सेवन सिक्स हंड्रेड और सी का हो गया पंद्रह हज़ार। ठीक है बच्चों, अब रही बात उसकी ओवरऑल प्रेजेंटेशन की, आप देख लीजिए। नेट प्रॉफिट क्रेडिट साइड में लिखा गया, बी से जितना पैसा लिया गया वो भी क्रेडिट साइड में लिखा गया, जितना प्रॉफिट बांटा गया वो डेबिट साइड में लिख दिया गया, जितना ए से माइनस किया ए से कर दिया, जितना बी से माइनस किया बी से कर दिया, जितना सी में ऐड करना है मैं सी में ऐड कर दिया। ठीक है, और हाँ एक बात ध्यान रखिएगा कि बी के हिस्से में सिर्फ सत्ताईस छः सौ नहीं आया बल्कि और कम आया है, क्योंकि नौ हज़ार उससे लिए भी तो गए हैं, तो एक तरह से बी का नेट डिविजिबल प्रॉफिट केवल अट्ठारह हज़ार छः सौ ही कहलाएगा। ठीक है, नौ हज़ार उससे लिए भी हैं और सत्ताईस छः सौ उसको दिए भी हैं अल्टीमेटली, तो नौ हज़ार अट्ठारह हज़ार छः सौ ही हो गया। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट भी हो गया। उम्मीद है समझ में आ गया होगा आप लोगों को। थैंक यू बच्चों।